अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि सेवन थ्री फोर का रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू मुझे बताओ पाँच सेकंड में, तो क्या आप मुझे बता पाओगे? चलिए मैं बताता हूँ क्या हो जाएगा, D C C X X X I V, ये हो गया इसका रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू। चलो मैं दूसरा नंबर देता हूँ, चलो मैं देता हूँ चार सौ उनतीस का, आप मुझे बताओ रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू पाँच सेकंड में। तो पाँच सेकंड में मुझे आप बताओ, बता पाओगे? पाँच सेकंड इनफ होंगे आपके लिए। चलो मैं बताता हूँ क्या हो जाएगा, C D X X I X हो जाएगा। एक आपका पेपर में पूछा गया था सिक्स नाइन्टी नाइन का। चलो अब आप लोग मुझे बता दो इसका रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू पाँच सेकंड में। मैं बताता हूँ क्या हो जाएगा, D C X C I X. तो पाँच से दस सेकंड के अंदर में आप किसी भी नंबर का रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू आप बता सकते हो। आपके ये एक एनटीपीसी के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, अभी आने वाले दिनों में भी आपके जरूर से किन्हीं के शिफ्ट में जरूर से आगे भी आपको देखने मिलेगा। और ये कोई मैथ का नया क्वेश्चन नहीं है, ये ऑलरेडी आपके प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा जा चुका है। अगर आपने दो हज़ार सोलह का प्रीवियस पेपर सॉल्व किया है तो मैथ में आपको कोई भी नंबर का रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू आपसे एग्जाम में ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं और अभी आपके फिर से देखने को मिले हैं। तो मुझे पूरा यकीन है अभी आने वाले दिनों में आपसे और रोमन न्यूमेरिकल नंबर दे के आपसे रोम, रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू पूछेगा, या फिर आपसे उल्टा भी पूछ सकता है, आपको रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू देके आपसे नंबर भी पूछ सकता है। तो यहाँ पर आप एक नंबर बहुत आसानी से गेन कर लोगे, यहाँ पर किसी को भी कुछ भी छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है। आपसे कुछ भी पूछ ले, बस आपको चीजें पता होना चाहिए, आपसे कुछ भी पूछ ले आप आसानी से कर लोगे। तो अभी के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से किसी भी नंबर का विद इन सेकेंडों में आप किस तरीके से रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू निकालोगे, वो मैं अभी के वीडियो में बताऊंगा। और बहुत ज्यादा सिंपल है किसी भी नंबर को रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू में बनाना, बहुत सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल है। मैं अभी के वीडियो में आपको थोड़ी देर में क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूं कि किस तरीके से किसी भी नंबर को रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोगों को एक से लेकर दस तक का रोमन न्यूमेरिकल वैल्यू निकालने आता होगा, या फिर आपको याद भी होगा। याद है तो ठीक है, अभी मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे निकलता था, फिर उसके बाद आप किसी भी नंबर का निकाल लोगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट आपका सेम रहता है। जो वन से लेकर आप टेन के बीच में करते हो वही कॉन्सेप्ट आप पूरे वन से लेकर थाउजेंड, थाउजेंड से ऊपर जितने भी नंबर क्यों ना मिल जाए, आप वो सभी नंबर को निकाल लोगे। और मुझे पता है एग्जाम में आपका थाउजेंड से ऊपर पूछेगा भी नहीं, ठीक है। अगर पूछ भी लेगा तो आप इन्हीं कॉन्सेप्ट की मदद से आप वहां भी निकाल लोगे, ठीक है। तो चलिए, तो सबसे पहले इसके लिए आपको कुछ कोड आपको पता होना चाहिए। कोड बोलो या फिर प्लेस वैल्यू बोलो, मतलब वैल्यू किसी भी नंबर का। जैसे कि ये आपको पता है, आप बचपन से पढ़ रहे हो कि वन का वैल्यू आई होता है, फाइव का वैल्यू भी होता है और टेन का वैल्यू एक्स होता है। तो इतना तो आप लोगों ने बचपन से ही पढ़ रहे होंगे वन से लेकर टेन तक का। अब आपको नया क्या पढ़ना है, इन चार का वैल्यू नया पढ़ना है। L C D M, L का वैल्यू मतलब आपका क्या हो जाएगा फिफ्टी, और हंड्रेड का रोमन वैल्यू क्या हो जाएगा सी, और फाइव हंड्रेड का डी, और आपका थाउजेंड का एम।
तो ये आपको सबसे पहले याद होना चाहिए। अगर ये याद अगर आपको हो गया टोटल सात गो का, क्योंकि तीन तो आपको पहले से याद होगा और ये चार अगर आपको एक्स्ट्रा याद हो जाए तो फिर आप किसी भी नंबर का आसानी से निकाल लोगे। अब कैसे निकालेंगे अब मैं आपको आगे बताता हूं। तो मैं मान के चल रहा हूं कि अब आपको ये भी चीज याद हो चुका है। अब किस तरीके से निकालना है अब मैं आपको बताता हूं। तो मैंने आपको क्या बताया कि अगर आपको वन से लेकर टेन तक का अगर आप निकालना जानते हो तो फिर आप किसी भी नंबर को निकाल लोगे। अगर आपको ये चीज़ अगर नहीं पता तो फिर थोड़ा सा आपको तकलीफ हो जाएगा चीज़ों को समझने में। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि वन से टेन का आप निकालना जानते होंगे या फिर आपको याद होगा। तो हम लोग क्या करते थे, अगर आपका वन का अगर आपसे पूछता था तो आप क्या करते थे, आई करते थे। टू का पूछता था तो क्या करते थे, डबल आई कर देते थे। इसी तरीके से करते थे ना रोमन इसका न्यूमेरिकल वैल्यू। थ्री का क्या करते थे, ट्रिपल आई कर देते थे। देखना मैं सारा को एक दूसरे से को रिलेट कर दूंगा, ठीक है, ये चीज आपको इसीलिए मैं बता दे रहा हूं, समझा दे रहा हूं। फोर के लिए क्या करते थे और फाइव, फाइव का क्या होता है रोमन वैल्यू भी होता है। अभी मैं आगे लेके चलता हूं, फोर का मैं यहाँ पर होल्ड करके रखता हूं क्योंकि यही चीज आपको केवल समझना, बात बाकी तो सब सिंपल है। फाइव के बाद क्या आता है सिक्स, सिक्स बनाने के लिए हम लोग फिर क्या करते हैं, भी में आई जोड़ देते हैं, पांच प्लस एक छह हो गया। सेवन के लिए क्या करेंगे, भी आई और आई आपका हो जाएगा। एट के लिए भी क्या करते हैं, भी आई आई हो जाएगा। और नाइन के लिए भी वो होल्ड में रख देते हैं क्योंकि नाइन में भी वही कॉन्सेप्ट है जो फोर में कॉन्सेप्ट लगेगा। और टेन के लिए क्या होता है, डायरेक्ट आपका रेडीमेड आपका वैल्यू होता है एक्स। अब देखो मैंने क्या बताया था, वन से लेकर टेन तक का अगर आप समझ रहे हो तो बस इसी से अब आप सारा नंबर को भी आप बनाओगे, बस यही सिर्फ कॉन्सेप्ट आपका चलेगा। बस यहां पर मैं कॉन्सेप्ट समझा दे रहा हूं, बाद बाकी हम लोग क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे। अब जैसे कि मैं बता दूं, देखो फाइव था, हम लोगों को कोई भी नंबर देता है ना, हम लोग वो नंबर को बनाते हैं। अगर देखो ये पांच है, पांच का तो वैल्यू हम लोगों को पता था भी होता है। सिक्स का जब वैल्यू का बात आया तो हम लोग क्या किए, सिक्स का वैल्यू के लिए हम लोग क्या किए, फाइव प्लस वन कर दिए, जिससे मेरा क्या बन गया, भी और एक आई यहां पर राइट हैंड साइड में आ गया। सेवन के लिए भी कुछ अलग नहीं किए, दो ठो I add कर दिए क्योंकि पांच में दो करेंगे तो सात हो जाएगा, पांच में तीन ऐड करेंगे तो आठ हो जाएगा, तो भी में तीन आठ कर दिए। मतलब वन टू थ्री के लिए तो जो सिंपल था ना, जो आपका वन टू थ्री के लिए, तो यहां पर भी सिक्स सेवन एट के लिए भी वही चीज था, कुछ हार्ड नहीं था क्योंकि भी में केवल वन टू थ्री का ऐड कर रहे थे, यही कर रहे थे ना। यहां पर एक नया क्या चीज था, दो ठो आपका फोर बनाने के लिए और एक नाइन बनाने के लिए। तो हम लोग क्या करते हैं, फोर बनाने के लिए फाइव में वन का लेस करते हैं। अब जब फाइव में वन का लेस करेंगे तो फोर बन जाता है। तो यहां पर हम लोग क्या कर देते हैं, हम लोगों को वैल्यू याद है कि पहले आई होता और फिर भी होता, तब जाके ये बन जाता है आपका फोर का न्यूमेरिकल वैल्यू।
तो हम लोग क्या किए, लेफ्ट साइड में आपका जो आई था उसको हम लोग लेफ्ट साइड में लिख दिए, यानी बायां साइड में हम लोग इसको लिख दिए, क्योंकि अगर हम लोग दायां साइड में लिखेंगे तो ये क्या बन जाएगा, वैल्यू सिक्स बन जाएगा। तो बस आपको इतना ही याद करना है कि भाई जब आपको जब घटाने का जब सीन आ रहा है तो हम लोग क्या कर रहे हैं, लेफ्ट साइड में लिख दे रहे हैं, जिससे आपका वो वैल्यू आपका एक लेस हो जा रहा। समझे मेरी बात को? उसी तरीके से ये टेन है, नाइन अगर आपको बनाना है तो हम लोग एक लेस करेंगे, यानी क्या करेंगे, आई पहले लिखेंगे और फिर एक्स लिखेंगे, ये चूंकि आपको पता भी होगा, बात को समझ रहे हो। अगर एट जब आपको बनाने के बात आ रहा है तो हम लोग यहाँ पर ऐसे नहीं करेंगे कि टेन में दो का लेस करेंगे, ऐसे आप उल्टा मत कर देना, ये ऐसे होता ही नहीं है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना वन टू थ्री जो आपका था उसी तरीके से सिक्स सेवन एट में भी ऐड होता है, केवल नाइन में आपका लेस होता है और फोर में आपका लेस होता है। क्लियर? बस यही कॉन्सेप्ट अब आपको हंड्रेड में भी अपनाना है और चाहे टेंस के नंबर में भी अपनाना है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ये मान लो जैसे आपका वन हो गया, ये आपका टू हो गया, ये थ्री हो गया, तो इसमें आपका हंड्रेड में भी, टू हंड्रेड में भी और थ्री हंड्रेड में भी सेम कॉन्सेप्ट आपका दोहराने वाला है। जैसे कि यहाँ पर आई था, यहाँ पर आपका ये आई हो गया, यहाँ पर आपका डबल आई हो गया और यहाँ पर आपका ट्रिपल आई हो गया, ठीक है। और यहाँ पर भी उसी तरीके से हंड्रेड का वैल्यू क्या होगा, तो अभी मैंने आपको दिखाया था सी हो गया, तो टू हंड्रेड के लिए क्या हो जाएगा, डबल सी हो जाएगा, और थ्री हंड्रेड के लिए भी क्या हो जाएगा, ट्रिपल सी हो जाएगा। कुछ अलग नहीं कर रहे हैं हम लोग, जो था वही कर रहे हैं। उसी तरीके से अगर मैं बात कर रहा हूं यहाँ पर सिक्स हंड्रेड का, ठीक है, यहाँ पर सिक्स सेवन एट, तो यहाँ पर भी अब आपको सिक्स हंड्रेड का भी बहुत आसानी से निकाल लोगे, सेवन का भी निकाल लोगे और एट हंड्रेड का भी निकाल लोगे, क्योंकि सिक्स हंड्रेड के लिए आपको फाइव हंड्रेड का कोड पता है, और जो आप फाइव प्लस वन करते थे अब आपको क्या करना है, फाइव हंड्रेड प्लस हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड लेवल पर आप, आप वर्क कर रहे हो, तो फाइव हंड्रेड का कोड क्या हो जाता है, डी हो जाता है, और आपका हंड्रेड का कोड तो सी होता है, यानी डी सी हो गया, और उसी तरीके से डी सी सी हो जाएगा और ये डी सी सी हो जाएगा। समझे मेरी बात को? कुछ अलग नहीं कर रहे हैं हम लोग, जो चीज हम लोग कर रहे थे वन से लेकर टेन तक में, वही चीज हम लोग यहां भी दोहरा रहे हैं। अब चलो, अब मैं आपको क्वेश्चन में आपको समझाऊंगा कि अब हम लोग एक्चुअली में कर क्या रहे थे, किस तरीके से कर रहे थे। अब देखो ये चीज तो मैंने हंड्रेड में आपको बता दिया, ये जो आपको अगर मैं बात करूं फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, वही चीज करेंगे जो सिक्स सेवन एट में कहते हैं ना, कुछ अलग नहीं करेंगे, क्योंकि हमको फिफ्टी का डायरेक्ट कोड पता है। फिफ्टी का कोड क्या होता है, एल होता है, तो बस फिफ्टी में टेन का ऐड करेंगे, यानी L X, L X X, L X X, ठीक है, ट्रिपल एक्स हो जाएगा। क्योंकि हंड्रेड का कोड क्या होता है, हंड्रेड का कोड क्या होता है, सी होता है, तो हंड्रेड का कोड हो गया सी। अगर नाइंटी का अगर कोई मेरे, मेरे से बात करेगा तो नाइंटी के लिए क्या करेंगे हम लोग, जो टेन में वन माइनस करते थे, अब हम लोग टेन में मतलब हंड्रेड में टेन का माइनस करेंगे, तो यानी आपका क्या हो जाएगा, एक्स पहले आ जाएगा और सी यहां चला जाएगा। समझे मेरी बात को, मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको? बस यही चीज को आपको आगे तक खींचना है, जिस भी तरीके से नंबर दे दे बस इसी तरीके से आपको रिप्रेजेंट करके चलना है। क्लियर हो गया? क्योंकि एक चीज मैं आपको और क्लियर करा देता हूं, हम लोग जो ये मैंने आपको जो बताया वन का कोड या फिर फाइव का कोड, ये तो आप जान रहे हो, टेन का कोड, फिफ्टी का कोड, फिर हंड्रेड का कोड और ये फाइव हंड्रेड कोड। होता क्या है एक्चुअली आप समझ जाओगे अभी बहुत आसानी से। वन का फाइव से लेना देना है, टेन का फिफ्टी से लेना देना है और हंड्रेड का फाइव हंड्रेड से लेना देना है, क्योंकि ये इकाई अंक वाला है, यानी पांच में से एक जाएगा तो चार बनेगा। उसी तरीके से पचास से दस जाएगा तो चालीस बनेगा, या फिर दस में आपका ये भी क्या हो गया, दस में आप एक लेस करोगे तो नाइन बनेगा, तो उसी तरीके से हंड्रेड में टेन लेस करोगे तो नाइन्टी बनेगा। और इसी तरीके से ये हंड्रेड वाला नंबर है, यानी पाँच सौ में आप सौ का ही माइनस करोगे, उस वक्त आप ये नहीं देखोगे कि पाँच सौ में एक का माइनस करोगे। सपोज that अगर मैं दे देता हूं कोई नंबर फोर नाइन्टी नाइन, तो यहां पर आपसे ये गलती नहीं होना चाहिए कि फाइव हंड्रेड में हम लोग एक का माइनस करेंगे, क्योंकि एक आपका क्या है, इकाई अंक है, तो इकाई अंक याद रखिएगा, इकाई वाले ही में माइनस होना चाहिए, यानी टेन में माइनस हो या तो फिर आपका क्या हो, फोर में माइनस हो, मतलब फाइव में माइनस हो। इस तरीके से भी आपको याद रखना है। क्लियर है? अब चलो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, बहुत हो गया, इतना काफी होगा समझने के लिए आपको। एक सेकंड, माइक गिर गया। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत बस थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको करना होगा, फिर उसके बाद आप भी बहुत स्मूथली पाँच से छः सेकंड में बता दोगे। अब चलो हम लोग कोई भी नंबर को लेके चलते हैं, अब हम लोग नंबर से डायरेक्ट सॉल्व करते हैं। अब देखो ये कोई भी नंबर अगर आपको सपोज that एक चीज़ मैं और बता देता हूँ, जैसे कि अगर कोई नंबर दे दिया आपको सात सौ चौंतीस, अब ये क्या होना चाहिए, सबसे पहले अब आपको नंबर को एक्सपेंड करने भी आना चाहिए। ये जो हम लोग इतना जल्दी बता रहे थे तो उसका पीछे रीजन था कि मैं नंबर को बहुत आसानी से माइंड में ही एक्सपेंड कर ले रहा था, क्योंकि नंबर को एक्सपेंड करने के लिए, जैसे कि इस नंबर को मैं अगर आपसे पूछूंगा कि एक्सपेंड करो तो कैसे करोगे, आप लोग जानते भी होंगे सेवन हंड्रेड थर्टी फोर, आप लोग पढ़े कि नहीं पढ़े प्लेस वैल्यू यानी स्थान वैल्यू। अगर मैं पूछ रहा हूं कि बताओ चार का कौन सा प्लेस वैल्यू है, क्योंकि ये इकाई अंक है, ये दहाई अंक है और ये हंड्रेड प्लेस वाला नंबर है, तो इकाई अंक में एक का गुना करते हैं, दहाई अंक का अगर प्लेस वैल्यू पूछे तो दस का गुना करेंगे, और आपका ये हंड्रेड का कोई प्लेस वैल्यू पूछे तो सौ का गुना करेंगे। तो बस वैसे ही किए हैं, सात में सौ का गुना किए हैं, तीन में दस का गुना किए हैं क्योंकि टेंस प्लेस पर है, और ये चार पर एक का गुना किया यानी फोर का फोर हो गया। अब नंबर कितना भी बड़ा क्यों ना मिल जाए, जैसे फिफ्टीन हंड्रेड मिल जाए नंबर, तो वही चीज करेंगे, ये आपका थाउजेंड वाले प्लेस पर चल गया तो एक हज़ार से गुना कर देंगे, फाइव का गुना हंड्रेड से करेंगे और जीरो जीरो तो जीरो जीरो रह जाएगा। तो बस नंबर को एक्सपेंड करने अब आपको आना चाहिए, नंबर को एक्सपेंड कर लोगे फिर उसके बाद आपको बनाना है, जो मैं आपको बता चुका हूँ। ये था आपका पहला स्टेप हो जाएगा, पहले नंबर को एक्सपेंड करना, और दूसरा स्टेप होगा आपको कोड बनाना। तो बस खत्म, ये चीज तो था, जो भी चीज था मैंने आपको बता दिया। अब चलो कोई नंबर ले लो, आपका मर्जी से जो भी नंबर ले लो। सपोज that मैं ले लेता हूं सात सौ उनतीस ही ले लेता हूं, क्योंकि ये सत्ताईस का क्यूब है नंबर। अब देखो सात सौ उनतीस, तो पहले एक्सपेंड करेंगे, ये माइंड में होना चाहिए ट्वेंटी और ये नाइन।
अब बेसिक के टर्म में बात करें तो अब 700 का कोड क्या हो जाएगा, 700 का कोड क्या हो जाएगा, जो 7 का कोड हम लोग कैसे बना रहे थे, 5 आई और आई, यानी सॉरी भी और आई और आई बना रहे थे ना, उसी तरीके से 500 और 100 और 100, यानी इसका अगर मैं अंदर की कॉन्सेप्ट की बात करूं तो ये 500 और ये 100 और ये 100, ये सब चीज पूरा दिमाग में होना चाहिए। 20 कैसे बनाएंगे, तो 20 के लिए आपको पता है दो कैसे बना रहे थे हम लोग, आई आई कर रहे थे, तो 20 के लिए भी क्या करेंगे, एक्स एक्स करेंगे, समझे मेरी बात को। और 9 का तो आप जानते हो, अगर इसका अंदर के कॉन्सेप्ट की बात करें तो 10 माइनस वन होगा, तो 9 का तो डायरेक्ट आप रेडीमेड आपके दिमाग में है ना, आई और एक्स, मतलब आई और एक्स हो जाएगा। तो ये सब चीज मैं पूरा ब्रेक करके बता रहा हूं, मगर इतना ब्रेक करने का जरूरत आपको नहीं है। जब चीजें समझोगे तो आपको इतना कुछ करने का जरूरत ही नहीं है। अब आप जानते हो 500 का कोड मेरा क्या हो जाएगा, 500 कोड क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, 100 का कोड सी हो जाएगा, सी हो जाएगा, इतना का एक्स एक्स आपको पता है, और ये आपका आई एक्स हो जाएगा, बस इसका आंसर हो जाएगा 729 का। क्लियर? यही चीज आपको मैं समझाना चाह रहा था। कुछ भी नहीं है, जैसे बस अब बनाते हो बस वैसे ही बनाओ, 1 से लेकर 10 तक आप निकालना जानते हो, बस उसी तरीके से बनाना, कुछ अलग नहीं करना है। सपोज that अगर मैं अब देता हूं जैसे कि 400 वाला नंबर देता हूं, ठीक है, क्योंकि वहां पर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। 425 का मैं देता हूं, तो 425 को पहले कैसे एक्सपेंड करोगे, 420 5, 400 को अब आपको पता है 4 लिखने के लिए आप आई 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 तो नहीं करते थे, 5 में एक लेस करते थे, यानी यहां पर भी क्या करोगे, 500 में 100 को लेस करोगे, तो 500 में जब 100 को लेस करोगे तो 100 वाला नंबर क्या होगा, लेफ्ट साइड में, बायां साइड में मैंने आपको बताया था, यानी यहाँ क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा और डी यहाँ हो जाएगा, क्योंकि डी का कोड क्या होता है 500, और ये आपका 100 यहाँ हो जाएगा। अगर डी सी लिख दोगे तो फिर 600 बन जाएगा, समझ रहे हो। अब 20 के लिए क्या करेंगे, 10 और 10, ये तो आसानी है, एक्स एक्स हो गया, और 5 के लिए तो रेडीमेड आपका भी हो गया, यानी इसका आंसर हो जाएगा C D X X B. बस यार इसी तरीके से तो करना होता है, कुछ अलग थोड़ी करना होता है। आपसे एग्जाम में पूछा गया था ये 699 का, ये पेपर में पूछा गया था 699 का, तो अब देखो कोई अगर ऐसे कर देगा ना तो गलत हो जाएगा। ये चीज तो मैंने आपको बता दिया, 700 में अगर 1 का लेस कर दोगे तो ये तो आपको मैंने बताया ना, ये हो गया 100 वाला नंबर, 100 वाला नंबर में 100 का ही लेस होगा, ना कि यूनिट वाला लेस हो जाएगा, तो गलत हो जाता है इस तरीके से। तो पहले आपको मैंने बताया, पहले एक्सपेंड करो नंबर को, फिर आप चीजों को बनाओ। तो 600 के लिए आपका क्या हो जाएगा, 500 प्लस 100, यानी आपका क्या हो जाएगा डी और ये सी हो जाएगा इसका, प्लस 90 के लिए क्या करेंगे, 100 माइनस 10, 100 माइनस 10, तो एक्स को पहले एक्स लिख देंगे और आपका 100 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, और 9 का तो आप जानते हो आई और एक्स।
तो बस यार ये, ये प्लस का साइन नहीं होगा, ये तो मैंने बस, बस आपको समझाने के लिए कर दिया। तो इसका आंसर क्या जाएगा, D C, D C X C I X, यही था आपका। ये कुछ नहीं है यार, ये बस यही सब आपका एग्जाम में पूछा गया था। और इसी तरीके से अगर आपको ये चीज़ पता है निकालना तो बस किसी भी नंबर का आप निकाल लोगे। अब मैं उम्मीद करता हूँ अब किसी भी नंबर का आप बहुत आसानी से निकाल सकते हो। अब मैं एक काम करता हूँ, अब मैं आपको एक पहले टेलीग्राम में मैं एक पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ, 1 से लेकर पूरे 1000 तक के नंबर का, जितने भी रोमन चार्ट में आपके वैल्यू वो मैं आपको सारा पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ। आप लोग क्या करो, 10-15 उठा के अपने मन से कोई भी नंबर को लेके आप पहले प्रैक्टिस कर लो, फिर उसके बाद यकीन मानिए अब आपके बाद उसको दोबारा से आपको छूने का जरूरत नहीं पड़ेगा। बस आप शर्त क्या है, आपको वो सारा प्लेस वैल्यू आपको सात ठोका आपको पता होना चाहिए था, जो मैंने बताया था शुरू में 1 5 10 50 100 500 1000, बस इसी तरीके से करना है। और जो कि लास्ट मैंने आपको जो बताया था कि 1000 से ऊपर का नहीं पूछा जाएगा, अगर 1000 से ऊपर पूछा जाए ना तो वही चीज़ करना है जो यहाँ पर आप कर रहे हो, कुछ अलग नहीं करो, क्योंकि आपको 1000 का वैल्यू पता है एम, 1000 से प्लस का भी आप नंबर को बना लोगे आसानी से, ठीक है। टेन, टेन थाउजेंड तक जाने के लिए आपको बार लगाना पड़ता है, तो उतना दूर तक तो कभी भी नहीं पूछेगा आपका, ठीक है। 1000 से ऊपर पूछा तो फिर आप क्या करोगे, एक चीज आपका और ऐड कर लेंगे, समझे मेरी बात को। तो चलिए अब आप लोग बस इसी तरीके से बस प्रैक्टिस कर लो, 10 टू 15 टू उठा के प्रैक्टिस कर लो, फिर उसके बाद आपको दोबारा छूने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो मैं टेलीग्राम में वो पीडीएफ शेयर कर देता हूँ, आप लोग अपने मन से जो भी वैल्यू लेना और वो नंबर आप चेक कर लेना आंसर के थ्रू में कि वो सही आपका आ रहा है या नहीं आ रहा, बस उसके बाद खत्म हो गया, यहाँ से एक नंबर आपके बन जाएंगे। अब एग्जाम में जैसा भी क्वेश्चन टेढ़ा मेढ़ा जैसे भी पूछ ले आपको गलत कभी नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ चीज़ें अब आपको बेहतर तरीके से समझ आ चुकी है। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि मैं रोमन नंबर पे आपको चीज़ें समझा दूं कि किस तरीके से है, तो बेसिक चीज़ है, बहुत सिंपल चीज़ है, अब आपको भी समझ आ गया होगा कि सच में वाकई में सिंपल था, कोई कॉन्सेप्ट अलग नहीं था, बस वैल्यू आपके सामने अलग अलग आ गए थे, बाकी जो आप वहाँ कर रहे थे यहाँ भी आपको वही करना है। क्लियर है? चलिए फिलहाल यहाँ पर मैं अब यहाँ पर वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। सेशन पसंद आया तो प्लीज़ सेशन को लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि सभी लोगों तक ये चीज़ पहुंच जाए, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। मिलते हैं फ्रेंड आप किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।